नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tayari success ke में। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे सार्क। दोस्तों सार्क बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और दोस्तों सार्क से हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में प्रश्न ज़रूर बनते हैं और ये एकेडमिक एग्ज़ाम के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही विस्तार पूर्वक बताया जाएगा। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वीडियो अपलोड होते ही मिल सके। तो दोस्तों चलते हैं हम लोग का वीडियो पर। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है सार्क। दोस्तों पहला सवाल बनता है कि सार्क है क्या? तो सार्क क्या है? सार्क का पूरा नाम है South Asian Association for Regional Cooperation. तो दोस्तों याद रखिएगा कि सार्क का पूरा नाम है South Asian Association for Regional Cooperation. तो फिर दोस्तों सार्क को दक्षेस भी कहा जाता है, सार्क को दक्षेस भी कहा जाता है और सार्क भी कहा जाता है। इसका हिंदी में नाम दक्षेस होता है और इंग्लिश में होता है सार्क। तो दक्षेस क्या है? दक्षेस है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। याद रखिएगा ये भी महत्वपूर्ण है क्योंकि कभी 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 सार्क के जगह दक्षेस आ जाता है और ज़्यादातर लोग इसको गलत कर देते हैं। याद रखिएगा दक्षेस का मतलब क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। तो बात आती है कि इसकी गठन कब हुई, क्यों हुई और किस तरह से हुई और इसका उद्देश्य क्या था और ये किस हद तक अपने उद्देश्य को पूर्ति किया है अभी तक। तो पूरा वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो इसकी स्थापना हुई थी 7 से 8 दिसंबर 1985 में और ये हुआ था ढाका बांग्लादेश में। याद रखिएगा ये 7 से 8 दिसंबर के बीच 1985 में हुआ था ढाका बांग्लादेश में। और सवाल ऐसे बनता है कि किस घोषणा पत्र के हिसाब से बना था? तो दोस्तों याद रखिएगा ये ढाका घोषणा पत्र के हिसाब से बना था। कौन? सार्क। याद रखिएगा क्योंकि ये सवाल यूपीएससी का पूछा गया सवाल है, क्योंकि अक्सर ऐसा छोटी-छोटी बातों के ऊपर कोई गौर नहीं करता है। तो याद रखिएगा ढाका घोषणा पत्र के हिसाब से सार्क का स्थापना हुआ था, याद रखिएगा। और सवाल ऐसे बने कि सार्क डे किसे कहा जाता है? तो सार्क डे कहा जाता है दोस्तों 8 दिसंबर को।
सात दिसंबर और आठ दिसंबर दोनों दिन सार्क का बैठक हुआ था जब उसकी स्थापना हुई थी। लेकिन सार्क का जो पूरा स्थापना मतलब पूरा रेडी हो गया था बन के, तो हुआ था आठ दिसंबर को, इसलिए सार्क डे मनाया जाता है आठ दिसंबर को। याद रखिएगा दोनों में अंतर है। अगर पूछे कि स्थापना कब हुआ था, अगर सात रहे तो सात रहे आप मार्क कर सकते हैं, आठ रहे तो आठ मार्क कर सकते हैं, दोनों एक साथ नहीं रहेगा। तो दोस्तों चलते हैं आगे और देखते हैं क्या है। फिर देख, दोस्तों देखते हैं कि इसका मुख्यालय कहाँ है। दोस्तों बना तो ये ढाका में था, लेकिन इसका जो मुख्यालय है ये है काठमांडू। दोस्तों काठमांडू क्या है? नेपाल की राजधानी। याद रखिएगा जो सार्क है, सार्क बना था ढाका में, लेकिन इसका मुख्यालय है काठमांडू। दोस्तों काठमांडू क्या है? नेपाल की राजधानी। फिर दोस्तों सवाल बन सकता है कि ये सार्क को किन देशों ने बनाया था। याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला कि सार्क को किस देशों ने स्थापना किया था। तो याद रखिएगा सार्क का संस्थापक देश है भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, मालदीव। दोस्तों यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ पर नेपाल इसका सदस्य नहीं है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर चीन इसका सदस्य नहीं है, याद रखिएगा, क्योंकि अक्सर ऐसा सवाल दिया जाता है कि कौन इसका सदस्य है नहीं है, तो इसमें कंफ्यूजन थोड़ा होता है। और याद रखिएगा चीन इसका सदस्य नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको ऐसे कूट भी दे सकता है कि इनमें से सार्क का सदस्य कौन नहीं है। तो याद रखिएगा दोस्तों भारत भी है, बांग्लादेश भी है, पाकिस्तान भी है, श्रीलंका है, नेपाल है, भूटान है और मालदीव है। दोस्तों एक और देश बाद में जुड़ा और वो देश है अफगानिस्तान। दोस्तों अफगानिस्तान जुड़ा था 2007 में, याद रखिएगा। और इस हिसाब से दोस्तों अभी वर्तमान में इसका सदस्य की संख्या है आठ, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसकी वर्तमान में सदस्यों की संख्या आठ है, लेकिन पहले जब इसका स्थापना हुआ था तब इसका देश था सात, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप दोस्तों जानते हैं कि इसका उद्देश्य क्या था, सार्क जो स्थापना किया गया था उसका उद्देश्य क्या था। तो दोस्तों उद्देश्य को जानते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर दोस्तों जानते हैं कि सार्क का उद्देश्य क्या था। तो दोस्तों इसका उद्देश्य था जीवन स्तर में सुधार। दोस्तों सार्क का पहला उद्देश्य था जीवन स्तर में सुधार। फिर दूसरा इसका उद्देश्य था आर्थिक एवं राजनीतिक सुधार। दोस्तों बहुत सारा आर्थिक प्रॉब्लम हो जाता है कई देशों में, आप लोग अक्सर देखे होंगे कि ज़्यादातर आर्थिक प्रॉब्लम अफगानिस्तान में होता है, कभी-कभी नेपाल में भी होता है। तो उस टाइम में जो सार्क के सदस्य देश है उनको सहायता करेंगे ये आर्थिक सहायता में। और फिर दोस्तों कभी-कभी ऐसे भी होता है भूटान में प्रॉब्लम हो जाता है, सीमा विवाद भारत जाता है, वैसे ऐसे कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो ये सार्क का देश सहायता करेंगे, इसीलिए इसको स्टेबलाइज किया गया था, याद रखिएगा। और दोस्तों क्या है, एक है सामू-, सामूहिक आत्मनिर्भरता को बढ़ाव, बढ़ोतरी। तो दोस्तों क्या है, जो सामूहिक आत्मनिर्भरता मतलब थोड़ा मतलब अपने आप में क्या डेवलप करें जो हमको किसी के ऊपर निर्भर ना रहना पड़े, इसलिए दोस्तों कुछ फंड या करते हैं, सहायता करते हैं, और वही है आत्मनिर्भरता। और फिर दोस्तों है सांस्कृतिक एवं तकनीकी सहयोग। फिर दोस्तों सांस्कृतिक एवं तकनीकी सहयोग, बहुत बार आप लोग देखे होंगे न्यूज़पेपर में कि कुछ भी मान के चलिए नेपाल में कुछ ये बन रहा होगा तो भारत वहाँ पर उसका सहायता करते हैं, कुछ इन्वेस्ट भी करते हैं और उसके साथ जाके बनाते हैं। तो वही सब जो सहयोग है, उस सहयोग के लिए ही इसका उद्देश्य था सहयोग किया जाए तकनीकी रूप से व सांस्कृतिक रूप से। दोस्तों अभी हाल ही में नेपाल और भारत का विवाद चल रहा है, लेकिन दोस्तों भारत ने अपने सॉफ्ट पावर का यूज़ करते हुए जो नेपाल का जो ये है पशुपतिनाथ मंदिर, वहाँ पर कुछ डोनेशन किया है उसका जो मंदिर परिसर को आधुनिक बनाने के लिए। तो दोस्तों वो भी भारत का सॉफ्ट पावर तो है ही और साथ ही साथ उसका सांस्कृतिक सहयोग भी है, याद रखिएगा। और दोस्तों फिर थर्ड है सामान्य एवं साझा हित के मामलों पर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सहयोग। तो दोस्तों ये जो हम, ये इसका फिफ्थ उद्देश्य है, क्या है, सामान्य एवं साझा हितों के मामले पर, मतलब कुछ जो अपने अपने मतलब मान के चलिए भारत और नेपाल की सीमा आपस में लगते हैं, तो कुछ ऐसे चीज हो सकता है जो अपने मतलब दोनों सीमा के बीच में है, तो ऐसे मतलब साझा हित दोनों का ही अच्छा हो, तो उस हिसाब से मतलब दूसरा कुछ अलग अंतर्राष्ट्रीय मंच में जाएंगे, मतलब मान के चलिए संयुक्त राष्ट्र में जाएंगे, तो दोनों का सहयोग करेंगे, मतलब दोनों ही अपना बात रखेंगे कि हम लोग के प्रॉब्लम है, तो इसी उद्देश्य से सार्क का स्थापना किया गया था। तो मतलब क्या है, यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि सार्क का बनाने का उद्देश्य था, बहुत सारा उद्देश्य था, बहु उद्देश्य था, याद रखिएगा। सार्क का बनाने का बहुत सारा उद्देश्य था, क्या क्या उद्देश्य था और एक बार फिर से देख लेते हैं। जीवन स्तर में सुधार, आर्थिक एवं राजनीतिक सुधार, सामूहिक आत्मनिर्भरता को बढ़ोतरी, सांस्कृतिक एवं तकनीकी सहयोग और दोनों अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सहयोग। तो दोस्तों याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको मतलब नोट कर लीजिएगा और फिर आप दोस्तों इसको बहुत ज़्यादा डीपली लिख सकते हैं आप अगर उन दोनों देशों के बीच थोड़ा संबंध जानते होंगे तो। लेकिन ये दोस्तों पॉइंट है, पांच गो पॉइंट है, आप पॉइंट से लिख सकते हैं। फिर दोस्तों आप याद रखिएगा ये क्या है, बहुउद्देशीय बहुउद्देश्य से बनाया गया था, इसका उद्देश्य था बहुउद्देश्य। तो दोस्तों फिर इसमें आता है सिद्धांत कि सार्क का कुछ तो सिद्धांत होगा कि किस सिद्धांत पे काम करेंगे। दोस्तों हम लोग देखते हैं कि हर चीज़ का कुछ ना कुछ सिद्धांत होता है, उद्देश्य तो होता ही है लेकिन कुछ सिद्धांत होता है। उद्देश्य मतलब हम लोग ये करना चाहते हैं, लेकिन सिद्धांत है कि हम लोग ऐसे तरह से करेंगे। तो याद रखिएगा सिद्धांत। तो दोस्तों सिद्धांत में हम लोग क्या देखेंगे, तो सिद्धांत क्या था, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। दोस्तों आप याद रखिएगा इसका पहला सिद्धांत था आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। और दूसरा जो इसका ये था सिद्धांत था द्विपक्षीय मुद्दों पर सार्क के मंच पे पर ना उठाना। तो दोस्तों आप इसको बहुत ध्यान से पढ़िए, ये पॉइंट इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप देखेंगे कि इसका उल्लंघन बार-बार होता है और इसी कारण दोस्तों सार्क मतलब उतना ज़्यादा सफल नहीं हो सका। क्या है दोस्तों सिद्धांत, आंतरिक एवं आंतरिक मामलों पे हस्तक्षेप नहीं करेंगे। मतलब मान के चलिए कि भारत के बीच में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उसका बाहर का देश जो सार्क का देश है वो हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो और क्या है फिर द्विपक्षीय मतलब जो मुद्दे होते हैं, मतलब मान के चलिए भारत पाकिस्तान जैसे सीमा विवाद बना हुआ ही है, भारत का नेपाल के साथ भी है, तो उस मुद्दे पर मतलब ये बीच का मामला है उसको सार्क के मंच पर नहीं उठाया जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर मुद्दा बहुत ही ज़्यादा यह है क्रिटिकल कंडीशन पर है और इस इसका सिद्धांत है कि इस मुद्दे पर सार्क में नहीं उठाया जाएगा यह मुद्दा। लेकिन दोस्तों आप लोग जानते ही होंगे कि पाकिस्तान बाज नहीं आता है और बार-बार यही मुद्दा उठाता है, जिसके कारण सार्क आज तक कुछ सफल नहीं हो सका। बनने के चौंतीस साल हो गए दोस्तों, लेकिन सार्क अभी भी उतना सफल नहीं हो सका है। और कारण यही है कि हमेशा मतलब सार्क का जो सम्मेलन बुलाया जाता है तो पाकिस्तान वो कश्मीर मुद्दा उठाई देता है, जिसके कारण फिर वही मुद्दा दब जाता है। उससे आगे कुछ डेवलपमेंट वाला, सांस्कृतिक सामाजिक वाला मुद्दा होता ही नहीं है, मतलब कुछ भी उसके ऊपर चर्चा होता ही नहीं है। पाकिस्तान डायरेक्ट जाके वही उठा देता है कश्मीर मुद्दा। तो देखते हैं आगे दोस्तों क्या है। फिर दोस्तों क्या है सार्क का असफलता का कारण। तो दोस्तों हम लोग पहले देखें सार्क का उद्देश्य क्या था, सिद्धांत क्या है। फिर दोस्तों देखेंगे कि सार्क का उद्देश्य क्या था, सफलता असफलता का कारण क्या है। दोस्तों सार्क बना था कितना में, अठारह सौ पचासी में, लेकिन दोस्तों अभी कितना चल रहा है, बीस। तो दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे बहुत साल हो गए, लेकिन सार्क फिर भी दोस्तों असफल है। क्योंकि दोस्तों असफलता का कुछ कारण है जो बहुत बड़ा कारण है। इन अगर ये सब असफलता का असफलता को अगर हम लोग दरकिनारा करें तो हम लोग सफल बन सकते हैं, हम लोग यानी सार्क। तो दोस्तों क्या है वो जो असफलता का कारण, तो दोस्तों पहला इसका जो ये कारण है वो है बहुउद्देशीय संगठन। दोस्तों हम लोग देखते होंगे कि हम लोग अगर कुछ टारगेट बना लेते हैं, एक अगर लक्ष्य होता है तो हम लोग अचीव कर लेते हैं, लेकिन अगर देखते होंगे कि किसी का बहुत सारा एम्बिशन होता है, मतलब बहुत सारा टारगेट होता है, लेकिन वो लोग कभी भी पूरा नहीं कर सकता है। यही कारण है दोस्तों सार्क के साथ भी। सार्क का बहुत सारा उद्देश्य है, क्या है? सामाजिक मुद्दे, राजनीतिक मुद्दे, आर्थिक मुद्दे, सीमा विवाद और बहुत सारा। तो दोस्तों यही एक ठो कारण है, ये बहुत बड़ा कारण है। तो दोस्तों आप इसको पॉइंट वाइज बहुत थोड़ा लंबा भी लिख सकते हैं कि बहुत उद्देश्य संगठन है। दोस्तों बहुउद्देशीय संगठन के कारण भी सार्क असफल है। फिर दोस्तों नेक्स्ट है घोषणा का कार्यान्वित नहीं होना। तो दोस्तों क्या होता है, हम लोग जब संगठन बुलाया जाता है तो उसमें कुछ घोषणा होता है। मान के चलिए कि हम लोग अब आतंकवाद को बढ़ावा नहीं देंगे और उसका खात्मा करेंगे, और मान के चलिए यही टॉपिक है। तो फिर हम लोग तो ये करते हैं, चर्चा करते हैं, घोषणा करते हैं, लेकिन हम लोग कुछ करते नहीं हैं। और देखते हैं, आए दिन देखते होंगे कि भारत में आतंकी हमला होते रहते हैं। तो क्या है, घोषणा करते रहते हैं लेकिन कार्यान्वित नहीं होता है। तो ये भी एक असफलता का कारण है। तो दोस्तों इसमें भी आप पॉइंट बहुत ज़्यादा बढ़ा कर लिख सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट है सार्क देशों का शासन व्यवस्था में भिन्नता। तो दोस्तों क्या है, जो सार्क देश में देशों में शासन व्यवस्था में भिन्नता, तो यह क्या है? तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कि भारत एक गणतंत्र देश थे, लेकिन दोस्तों जब सार्क बना था तो एक गठन कहाँ हुआ था? ढाका में। तो दोस्तों याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ढाका में इसका स्टेबलाइज्ड हुआ था, लेकिन मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू में। लेकिन जब दोस्तों ढाका में बना था अठारह सौ पचासी में, तो उस टाइम जो बांग्लादेश का जो ये था, मतलब प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति, वो बहुत ही ज़्यादा ये स्वभाव के थे, मतलब उसको क्या बोलते हैं, डिक्टेटरशिप, मतलब वो अपना ही काम करते हैं, मतलब तानाशाह। तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। जब हर देश में गणतंत्र सरकार हो तो ही मतलब कुछ योजनाएं सफल हो सकता है। मान के चलिए भारत अपना मतलब कुछ योजना करते हैं, भारत के तरफ से हमेशा काम कार्यान्वित होता है, लेकिन दोस्तों ढाका बांग्लादेश नहीं करेगा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर डिटेक्टिवशिप चलता है। तो दोस्तों इस कारण से भी ये योजना असफल है। तो दोस्तों डिटेक्टिवशिप मतलब होता है तानाशाह, याद रखिएगा, तानाशाह का मतलब होता है मतलब अपने मन मर्जी में कुछ भी करना। तो दोस्तों नेक्स्ट है सिद्धांतों का उल्लंघन। तो दोस्तों सिद्धांतों का उल्लंघन मतलब हम लोग पहले पढ़े ना कि दोनों आंतरिक मुद्दे पर बात नहीं करेंगे, तो वही हमेशा करता है कौन? पाकिस्तान ही ज़्यादा करता है। पाकिस्तान हमेशा जो सिद्धांत का उल्लंघन करता है कि हम लोग जो बीच में मतलब जो भी मुद्दा है वो नहीं रखेंगे सार्क के सम्मेलन में, लेकिन पाकिस्तान हमेशा वही करता है जिसके कारण हमेशा सार्क असफल हो जाता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, थोड़ा बहुत बड़ा चढ़ा के आप लिख सकते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मैं आपको लिखने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप इसको लॉन्ग क्वेश्चन में आए तो आप इसको लिख सकते हैं P C S T C S exam में। तो अगर आप वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और जिसमें आपको MCQ का सवाल मिले तो आप उसको खाली नोट डाउन कर लीजिएगा, आपको माइंड में क्लिक हो जाएगा। और दोस्तों नेक्स्ट है भारत पर संदेह। तो दोस्तों भारत पर संदेह का मेन कारण है दोस्तों पाकिस्तान। पाकिस्तान कभी भी नहीं चाहता है कि भारत इसमें बिग बॉस का रोल प्ले करे, क्योंकि दोस्तों भारत अगर बिग बॉस का रोल प्ले करे तो पाकिस्तान के लिए नुकसान है। और दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि इस ये जो संगठन है इसमें सबसे ज़्यादा डोनेशन देता है भारत, लेकिन फिर भी दोस्तों पाकिस्तान को प्रॉब्लम होता रहता है और हमेशा जो सार्क के सम्मेलन में मतलब भारत को के तो सिद्धांत का उल्लंघन करता रहता है। और तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा ये है असफलता का कारण कि भारत पर संदेह करते हैं, क्योंकि दोस्तों इस देश के हिसाब से जितने भी देश है उन सब में भारत सबसे ज़्यादा विकासशील देश है, और फिर भी अगर भारत के ऊपर संदेह करे तो ये संगठन का सफलता होना स्वाभाविक है दोस्तों। फिर दोस्तों नेक्स्ट है, फिर दोस्तों कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा दोस्तों, सार्क अभी तक सफल नहीं माना जाता है और इसी कारण दोस्तों क्या हुआ कि सार्क के जितने भी सदस्य हैं पाकिस्तान को छोड़कर, पाकिस्तान के छोड़कर एक अन्य ऑर्गेनाइजेशन बनाया। याद रखिएगा दोस्तों सार्क का विकल्प है दोस्तों, सार्क का विकल्प ऑर्गेनाइजेशन मतलब सार्क को छोड़कर दूसरा ऑर्गेनाइजेशन। तो याद रखिएगा इस सार्क का विकल्प ऑर्गेनाइजेशन कौन है, बिम्स्टेक। दोस्तों बिम्स्टेक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि ऐसा सवाल बना है इसलिए ही मैंने इसको इंक्लूड किया हूँ कि सार्क का विकल्प जो ये है ऑर्गेनाइजेशन है कौन है, बिम्स्टेक। तो याद रखिएगा, और इसमें पाकिस्तान नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान इसमें नहीं है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान के कारण ही हमेशा सार्क असफल रहा है, इसलिए सार्क, इसलिए बिम्स्टेक में पाकिस्तान को इंक्लूड नहीं किया गया है, याद रखिएगा। और दोस्तों सवाल अगर पूछे कि अभी वर्तमान में सार्क का महासचिव कौन है, तो याद रखिएगा अमजद बी हुसैन, बहुत ज़्यादा जरूरी है, इंपॉर्टेंट भी है, आप याद रखिएगा। सार्क का महासचिव कौन है, अमजद बी हुसैन, दोस्तों ये पाकिस्तान से है, याद रखिएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट है, दोस्तों नेक्स्ट है कि सार्क का जो सम्मेलन हुआ है वो भारत में कब कब हुआ है। दोस्तों ये तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट जरूर कीजिएगा। सार्क का सम्मेलन भारत में कब कब हुआ है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ पंचानवे में और 2007 में। तीनों याद करिएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उन्नीस सौ छियासी में, पचानवे में और 2007 में। और दोस्तों आप लोग सार्क जब पढ़े होंगे, पढ़ते होंगे तो दो ठो टर्म आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों वो कौन कौन सा टर्म है? तो दोस्तों वो टर्म है पहला साफ्टा। तो दोस्तों क्या है साफ्टा? S A F T I. SAFTA क्या है दोस्तों? साफ्टा है South Asia free trade agreement. तो दोस्तों ये क्या है? तो दोस्तों ये है दक्षिण एशिया मुक्त व्यापार समझौता। तो दोस्तों इसके हिसाब से जितने भी दक्षिण एशिया का जो देश है, स्पेशली जो सार्क के सदस्य है, वो अपना देश के अंदर मुफ्त मुफ्त व्यापार का व्यापार करने देंगे जो सार्क के सदस्य हैं। दोस्तों मुफ्त का मतलब होता है कि आप आ, आके यहाँ पर मतलब व्यापार कर सकते हैं, टैक्स तो लगेगा ही, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको फुल्ली बैन कर दें। तो यही है दोस्तों साफ्टा। याद रखिएगा, ये सवाल बनता है कि साफ्टा किससे संबंधित है, तो दोस्तों याद रखिएगा दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार समझौता। और दोस्तों इसका जो लागू है वो मतलब किस सम्मेलन में इसको पहले बार यह किया गया था, प्रोनाउंस किया गया था कि मतलब यह किया गया था कि मान के चलिए कि आपको इसका उच्चारण किया गया था इस साफ्टा के ऊपर। तो दोस्तों इसका उच्चारण किया गया था 6 जनवरी दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चार में, और सार्क का ये बारहवां सम्मेलन था। और कहाँ पर हुआ था? ये पाकिस्तान में हुआ था। क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान को कोई भी व्यापार में ये नहीं करता है, क्योंकि आके नहीं व्यापार करने देता है। तो इसलिए दोस्तों पाकिस्तान चाहता था कि हम भी दूसरे देश के साथ व्यापार को बढ़ावा दें। तो दोस्तों ये इसलिए जो सम्मेलन में इसका उद्देश्य रखा गया था कि साफ्टा का स्थापना हो, और दोस्तों इसमें समझौता किया गया था। और दोस्तों इसको लागू कब किया गया था? 2006 में। तो दोस्तों याद रखिएगा लागू 2006 में किया गया था, लेकिन दोस्तों इसका उद्देश्य रखा गया था कब? 2004 में, और कहाँ पर? पाकिस्तान में। और दोस्तों नेक्स्ट एक तो टॉपिक है साप्टा। दोस्तों वहाँ पर साफ्टा था, यहाँ पर साप्टा। तो दोस्तों याद रखिएगा एस ए पी है यहाँ पर देखिएगा। तो दोस्तों क्या है? South Asia preferential trade agreement. तो दोस्तों ये ये क्या है? तो दोस्तों है जब दो देश या किसी संगठन के सदस्य व्यापार में एक दूसरे का व्याप वरीयता देंगे। तो दोस्तों वरीयता का मतलब होता है कि आप लोग उसको बढ़ावा देंगे कि आप आइए, मान के चलिए एक तो एग्जांपल देता हूँ कि पाकिस्तान बोलेगा इंडिया को कि आप आइए और हमारे देश में व्यापार करें, मतलब वरीयता देना, मतलब आके न्योता देते दे मान सकते हैं कि इसको न्योता भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये है साप्टा। तो दोस्तों इसका जो ये हुआ था, तो दोस्तों ये ढाका सम्मेलन में हुआ था, याद रखिएगा सातवां ढाका सम्मेलन में हुआ था, और 1993 में इसको स्थापना स्थापित किया गया था। तो ये क्या है? साप्टा। तो दोस्तों और एक टॉपिक इसमें आता है कि इसमें पर्यवेक्षक जो होता है, तो दोस्तों इसको पर्यवेक्षक का मतलब आप मान सकते हैं कि गार्जियन। तो दोस्तों इसको गार्जियन के रूप में मान सकते हैं। तो दोस्तों मान तो ये क्या है आप ध्यान से समझिएगा। दोस्तों सार्क अभी भी असफल है और दोस्तों इसका कारण है कि आपसी में मतभेद और भारत को यहाँ पर थोड़ा बढ़ावा ना देने के कारण, भारत पर संदेह का दृष्टि हो के कारण दोस्तों अभी तक ये सार्क इतना ज़्यादा सफल नहीं हो सका है और साथ ही साथ बहुउद्देशीय योजना के कारण भी नहीं हुआ है। तो दोस्तों जो सार्क के सदस्य देश है वो लोग कुछ अपना गार्जियन देश बनाए हैं दोस्तों, जिसके साथ वो मिलकर मतलब सार्क को बढ़ावा दे सके। तो दोस्तों इसको पर्यवेक्षक को मतलब दोस्तों आप लोग मान सकते हैं गार्जियन देश। तो दोस्तों कौन कौन सा है, यूएसए, चीन, यू दोस्तों क्या है के सॉरी दोस्तों ई यू। दोस्तों ई यू का मतलब होता है यूरोपियन यूनियन, याद रखिएगा। और दोस्तों फिर है दोस्तों म्यांमार, और एस के मतलब होता है South Korea, A U S मतलब ऑस्ट्रेलिया, फिर ईरान, मॉरिशियस और जापान। तो दोस्तों ये है पेरेंट कंट्री। तो दोस्तों फिर दोस्तों है तो दोस्तों वीडियो यहाँ तक ही था। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं इसको बनाने में का कोशिश करूँगा। तब तक के लिए जय।